हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं सब कोई? हम सब अच्छे हैं, आप सब भी भगवान दया से कुशल मंगल होंगे। और ये हो रहा था हम लोगों का तैयारी, हम लोग जा रहे हैं आज मेरे मायके और एक तो दसकर्म है हमारे मोहल्ले के हैं। तो मैंने पहनी थी एक तो फैंसी वाली साड़ी, तो मेरे को अच्छा नहीं लगा, कंफर्टेबल नहीं लगा कि ये सब दसकर्म में अच्छा नहीं लगता है। तो प्लेन वाला एक तो संबलपुरी पहनती हूँ बोली, और कॉटन का एक तो पहनी। और माही बना रही थी इधर वीडियो, मैं मेघा तैयार हो रही थी, उसके पापा को जाना था बुकिंग, तो हम लोग को छोड़ के आ जाएंगे। बस मेरा मायका यहाँ से मेरे ससुराल से ना बस आठ ही किलोमीटर है। और मेरे मायके से जो भी कुछ होता है ना हमारे मोहल्ले में, सब कोई आते हैं निमंत्रण करने। तो हर समय तो जाना नहीं हो पाता है, जैसे ज़रूरी ज़रूरी कामों में या उसके पापा रहते हैं, जैसे बुकिंग वुकिंग नहीं गए होते, हम लोग के पास गाड़ी है तो गाड़ी हमेशा किराए में जाती है, जैसे बुकिंग तो रहते हैं तो हम लोगों को छोड़ के आ जाते हैं या खुद भी चले जाते हैं। तो आज भी जाना था बुकिंग पर, सुबह सुबह हम लोग को छोड़ के आ गए और गए। फिर शाम को मैं आ जाऊंगा लेने के लिए बोले, आप लोग जो भी काम है निपटा के रहना बोले। तो ये गाड़ी में हम लोग बातचीत किए थे, पर गाड़ी में ना साउंड आ रहा था हवा का, तो म्यूट कर दी हूँ, यहाँ वॉइस ओवर करी हूँ मैं। तो माही बोल रही थी देखो हमारे इधर भी जंगल बन रहा है बोल रही थी, जो काजू बाड़ी लगा है ना तो पेड़ लगा है, तो ये जंगल बन रहा है बोल रही थी, उसको मालूम नहीं है। और देखिए खेती चल रहा है अभी, जो गर्मी में जो धान लगाते हैं ना उसी का जो छरहा थरहा बोलते हैं उसको लगा रहे हैं अभी, कोई कोई बुआई कर रहे हैं। इसको डालवा फसल बोलते हैं हमारे तरफ, गर्मी में जो धान लगाया जाता है। और इधर जो बड़ा सा ब्रिज है हमारे छत्तीसगढ़ का, इधर ही से जाता है रास्ता, और मेरे मायके वाला रास्ता इधर कट जाता है। छोटा सा गांव है पोरत धाम करके, बहुत ज़्यादा लोग आते हैं यहाँ घूमने के लिए। और यहाँ बोटिंग की भी सुविधा है, तो बहुत ज़्यादा आते हैं घूमने के लिए भी। और पिकनिक स्पॉट जैसे बनाया गया है। और यहाँ ना स्वयंभू शिवलिंग है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा लोग आते हैं। हम लोग जब छोटे छोटे थे तो इतना सुंदर जगह तैयार नहीं हुआ था, बाकी स्वयंभू शिवलिंग की वजह से बहुत ज़्यादा लोग पहले भी आते थे। और बहुत पुराना है यहाँ का मकर मेला, पता नहीं कितने दिनों से हो रहा था, किसी को मालूम नहीं है। यहाँ पुलस्त्य ऋषि का आश्रम भी है। और जो खड़ा कमंडल है ना वो पानी में बह कर आया था यहाँ पर।
उसको रखा गया था और इसका मंदिर भी है, पुलस्त ऋषि आश्रम है यहाँ। और यहाँ मकर संक्रांति होता है तो बहुत अधिक मात्रा में भीड़ जमा होती है। यहाँ कृष्ण गुरु का भी आश्रम है। तो ये पूरा धाम बन गया है। अब धीरे धीरे ज़्यादा लोग आने लगे हैं यहाँ पर और सरकार भी बहुत कुछ कुछ सुविधा करने वाली है भविष्य में यहाँ का। और जैसे पिकनिक स्पॉट टूरिस्ट के लिए तो अच्छी जगह बन ही गया है यहाँ। तो आ गया मेरा मायका और इधर एक ठो मोहल्ला छोड़ के ना मेरा मायका। देखिए इस लाइन में ये वाला घर है, पानी टंकी वाला घर मेरे चाचा लोगों का। उसके बाद मेरी मम्मी हम लोगों का इंतज़ार कर रही थी मेरी मम्मी। माँ बाप रहते हैं तो अलग ही है मायके का आना जाना। और जब माँ बाप नहीं रहेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि मेरी मम्मी देखिए रास्ते में ही हम लोग का वेट कर रही है, आ रहे हैं करके। तो जब ये लोग नहीं रहेंगे तो लगेगा कि मेरी मम्मी रहती तो इंतज़ार करती हम लोग का आने का करके। और माँ बाप की बात ना मायका आने का मन भी नहीं करेगा शायद। उन्हीं की याद में अच्छा नहीं लगेगा वो लोग जब नहीं रहेंगे तो। भगवान करे हम लोगों की भी उम्र लग जाए। और थोड़ा सा ठंडी लग रही थी तो हम लोग आ गए छत में धूप सेंकने के लिए। और इधर देखिए हमारे गाँव का मंदिर दिखता है हम लोग की छत से। और यहाँ ना सब ऊपर ऊपर घर बना लिए हैं, जैसे डबल वाला घर हर किसी के पास मिलेगा। यहाँ जो बाढ़ आता है ना तो नीचे पूरा डूब जाता है तो ऊपर वाला घर में रहती है। और उसके बाद खाने के लिए आगे बुलाने तो हम लोग गए थे खाना खाने, सब टेस्टी बना था। मेघा को बहुत ही अच्छा लगा, दाल चावल मिक्स वाली सब्ज़ी और बना था पुट्टू, बहुत ही अच्छा बना था सब कुछ। और खाना खाने के बाद हम लोग आगे नदी तरफ़ घूमने, क्योंकि हम लोग सुबह आकर शाम को ही जाने वाले थे। तो जैसे रुकते हैं तो नहाना धोना हो जाता है तो नदी पर आ जाते हैं हम लोग। तो हम लोग तो नहा धो कर आए थे घर से, तो मेघा बोली चलो मंदिर नदी तरफ़ से घूम के आते हैं। मेघा बहुत दिनों बाद आई थी मामा घर, उसको कहीं जाने का मन नहीं करता है, बस अपने पढ़ाई जगह से घर, वो इधर उधर जाने का ज़्यादा पसंद नहीं करती है, घुमाओ फिराओ। मेरी बड़ी वाली बेटी को वो सब पसंद है, बाकी मंझली वाली को पसंद नहीं है। तो थोड़ा सा हम लोग टहले इधर उधर पानी में, थोड़ा हाथ पैर धोए, अच्छा लगा, पूरा क्लियर था पानी। जितना भी कचरा पड़ा था, जैसे पानी में कचरा डालते रहे, इसलिए तो सब पानी गंदा हो रहा है, मानते कहाँ हैं लोग। तो सारा कचरा दिखाई दे रहा था, पूरा क्लियर क्लियर। थोड़ा सा फ़ोटो वोटो खिंचवाए, थोड़ा सा बैठे और उसके बाद हम लोग जाएँगे घर। और यहाँ धूप भी ज़्यादा लग रही थी, तेज़ धूप थी थोड़ी, दोपहर की धूप थोड़ी तेज़ ही होती है। हम लोग को रुकना है शाम तक, तो उसके पापा शाम को आएँगे तो घुमा फिरा हो जाए थोड़ा, बोले हम लोग और घूम फिर कर जा रहे हैं। नदी का जो है ना दृश्य बहुत ही मनोरम होता है और बहुत सारे पुराने बचपन की यादें जुड़ी है यहाँ पर। हम लोग छोटे छोटे थे तो यहाँ पर नहाने आते थे नदी में, तो हम लोग जो पानी भरने का जो रहता है, पीतल का गगरी बोलते हैं, उसको पकड़ के आते थे हम लोग और सभी तरफ़ खेल खेल कर नहाते थे, तैर तैर कर। और गगरी में ना बहुत ज़्यादा दूर तैर के चले जाते हैं हम लोग। गगरी पकड़े होते हैं तो डर नहीं रहता है। ऐसे ही तैर के जाओ तो थोड़ा थकान होता है और गगरी पकड़ कर तैरो तो अच्छे से तैरते बनता है। और इधर है कृष्ण गुरु आश्रम, मकर संक्रांति वाला जो जगह है। और इधर शनि मंदिर है, इधर स्वयंभू शिवलिंग है, शिव मंदिर। तो जितने भी आए थे दशकर्म में इधर घूमने आ रहे थे, बाहर बाहर के लोग देखने के लिए आ रहे थे। और नदी वाला दृश्य ना इतना मनोरम है कि यहाँ आप दिन भर भी रहो तो बोर नहीं लगेगा। देखिए यहाँ थोड़ी चौड़ी है नदी हमारी तरफ़। यहाँ ये त्रिवेणी संगम है चंद्रपुर में, हमारे यहाँ से ऊपर है वो। और यहाँ मान लात और महानदी का संगम है चंद्रपुर में। और इधर ज़्यादा फैल गया है नदी, उधर थोड़ी सिकड़ी है। और तीन नदी का संगम होकर इधर आया है बहते तो इधर थोड़ा चौड़ा है। और जितना भी दशकर्म के लोग आए थे यहीं पर मोटरसाइकिल मोटर रखे हुए थे और इधर घूमा घामी कर रहे थे, खाना वाना खाकर हम लोग चले अब घर। बहुत ज़्यादा तेज़ धूप हो रहा था। और ये आगे थोड़ा सा आराम किए, उसके बाद शाम को ना मेरी मम्मी और बच्चे लोग गए थे उधर हाँ मछुआरों की बस्ती। तो ये केकड़ा लाए थे, पत्थर वाला केकड़ा, इसमें विटामिन ए होता है। तो इसको बना के खिलाओ बच्चों को तो बहुत ही अच्छा है, बड़े लोग भी खा सकते हैं आप लोग। और उसके बाद ना केकड़ा लाए और रख दिए और बच्चे लोग अपना होमवर्क करने में लग गए। और ये मेरे भाई का लड़का है आयुष, और उसके साथ माही भी कर रही थी होमवर्क उसका। मैं भी लिखती हूँ, मेरा राइटिंग देखना तो बोली, और दोनों पढ़ रहे थे। और इधर इनका लिखाई पढ़ाई जारी था, कोई पढ़ के बता रहा है, कोई लिख के बता रहा है। तो आयुष को लिखना था इमला दो दो पन्ना, तो वही सब पूरा कर रहे थे। इधर मेरी भाभी बना रही थी खाना, छोटी वाली भाभी है ये, बड़े वाले रहते हैं रायगढ़ में। और इधर मेरे पापा संध्या आरती कर रहे हैं, आपको दिखाती हूँ उनका भगवान का घर, थोड़ा थोड़ा घर भी दिखा दूँगी। सुबह दिखाई होती तो अच्छा होता, अभी शाम हो चुका है।
ଭାଙ୍ଗୁ ପରମାଣେ ତୋ ପୁତ୍ର ମୋର କୁଳାଚାର ଆଜ।
तो रोज़ शाम को संध्या आरती के वक्त थोड़ा सा भागवत, हनुमान चालीसा का पाठ ये सब करके आरती करते हैं। तो सुबह भी नहाकर पूजा करते हैं, शाम को भी नहाकर पूजा करते हैं, दोनों टाइम। तो उसके बाद हो गया हम लोग का खाना पीना। और अभी तक उसके पापा नहीं आए थे, तो मेरी जो भाभी है बोली कि मैं खाना बना देती हूँ, आप लोग खाना वाना खा लो और फिर आराम से वो आएँगे तो आप लोग चले जाना बोली। और हम लोग उन लोगों का वेट किए किए उसके बाद खाना वाना खाए और सो गए थे। उनके आते तक रात के ग्यारह बजे लेने के लिए आए। तो अभी बज रहा था साढ़े आठ। गाँव में जल्दी खाना पीना हो जाता है ना, तो जल्दी लोग हम लोग खा लिए और सो गए थे।
उसके बाद देखिए ये बज गया था ग्यारह रात के तो भैया यहाँ चावल पहुँचाना था तो हम लोग ले जा रहे थे। गाड़ी आई है तो उसमें ही <clears throat> ले आए। और उसके बाद आगे हम लोग अपना घर और थोड़ा सा नदी का वीडियो भी डाल दी हूँ। कैसा लगा मैके का वीडियो हम लोग का गाँव का नदी, कमेंट में ज़रूर बताना। नए नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी।